हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम metal carbonyl complexes को डिटेल में डिस्कस करेंगे। Metal carbonyl complexes के इंट्रोडक्शन के साथ साथ उसकी क्लासिफिकेशन, प्रिपरेशन एंड रिएक्शंस को भी डिस्कस करेंगे। इसके बाद metal carbonyl complexes में Bonding किस तरह से होती है और कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो उसकी Bonding स्ट्रेंथ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, वो भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। लास्ट में हम metal carbonyl complexes के स्ट्रक्चर और कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो उन कॉम्प्लेक्सेस के स्ट्रक्चर को चेंज कर सकते हैं वो भी डिस्कस करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। Metal carbonyl complexes. Metal carbonyl basically transitions metal complexes हैं कार्बन मोनोऑक्साइड के, जिसमें एक सेंट्रल मेटल है जो कि डायरेक्टली बॉन्ड है carbonyl ligand से थ्रू इट्स कार्बन एटम। मतलब मेटल का और कार्बन का डायरेक्ट बॉन्ड है और कार्बन आपका बेसिकली कार्बन मोनोऑक्साइड से है। तो इसीलिए हम metal carbonyl complexes को Organometallic कंपाउंड भी कंसिडर करते हैं। Metal carbonyl complexes में एक कैटालिटिक प्रॉपर्टी होती है जिसकी वजह से इसकी इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला topic classification of metal carbonyl complexes. Metal carbonyl complexes को हम कई तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट है आपका based on the ligand. Ligand के बेस पे क्लासिफिकेशन, इसको हम दो में करते हैं। पहला आपका है होमोलेप्टिक metal carbonyl complexes. इस होमोलेप्टिक metal carbonyl complexes में सिर्फ एक ही लिगेंड होता है जो कि है carbonyl ligand. जैसे कि एग्जांपल है पेंटाकार्बोनिल आयरन कॉम्प्लेक्स। दूसरा है आपका हेटेरोलेप्टिक metal carbonyl complexes. इसमें एक से ज़्यादा लिगेंड होते हैं जिसमें से कम से कम एक लिगेंड आपका कार्बोनिल होता है। जैसे कि यहाँ एक एग्जांपल दिया है डाइकार्बोनिल डाइनाइट्रोसिल आयरन कॉम्प्लेक्स। दूसरी क्लासिफिकेशन है based on the metal centre. इसको भी हम दो में क्लासिफाई करते हैं। पहला आपका mono nuclear metal carbonyl complexes. इस केस में सिर्फ एक ही मेटल होता है और लिगेंड कितने भी हो सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल है पेंटाकार्बोनिल आयरन कॉम्प्लेक्स। दूसरा है आपका पॉलीन्यूक्लियर metal carbonyl complexes. इस केस में एक से ज़्यादा लिगेंड होते हैं, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार या पाँच या छः भी हो सकते हैं, बट कम से कम दो होना चाहिए। जैसे कि एग्जांपल यहाँ दिए हैं दो, एक है आपका डाइकोबाल्ट ऑक्टा carbonyl complex, दूसरा है आपका cobalt rhenium nona carbonyl complex. Polynuclear metal carbon complexes को हम फर्दर क्लासिफाई करते हैं दो में। पहला है based on the number of metal centre और दूसरा है based on the number of bridge ligand. इसमें हम पहले की बात करते हैं based on the number of metal centre.
इसको हम फर्दर क्लासीफाई करते हैं दो में। एक है आपका homo nuclear polynuclear metal carbonyl complexes. इस केस में दो से ज़्यादा मेटल तो होते हैं बट दोनों एक ही जैसे होते हैं, एक ही एटम होते हैं। जैसे कि यहाँ एग्जांपल दिया है डाइकोबाल्ट ऑक्टा carbonyl complex. दूसरा आपका heteronuclear polynuclear metal carbonyl complexes. इस केस में दो से ज़्यादा मेटल होते हैं और दोनों ही अलग होते हैं। अगर तीन हैं तो दो सेम हो सकते हैं बट ओवरऑल दो कम से कम अलग अलग मेटल होना चाहिए। जैसे कि यहाँ एग्जांपल दिया है cobalt rhenium nona carbonyl complex. दूसरा क्लासिफिकेशन है पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्सेस का based on the number of bridge ligand. इसमें पहला आता है आपका mu two bridging. Mu two bridging complexes के अंदर बेसिकली carbonyl ligand होता है जो कि कनेक्टेड होता है दो मेटल से, जैसे कि आपका di iron nona carbonyl complex. दूसरा है आपका म्यू थ्री ब्रिजिंग कॉम्प्लेक्सेस। इस केस में carbonyl ligand कनेक्टेड होता है तीन मेटल से, जैसे कि यहाँ एग्जांपल है रोडियम का सिक्स, इसमें छह रोडियम आयन है और सोलह carbonyl ligand है। तो इसमें से कुछ कार्बोनिल जो होते हैं आपका तीन रोडियम आयन से डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं। तीसरा आपका नॉन ब्रिजिंग carbonyl complexes, इसमें एक कार्बोनिल सिर्फ एक ही metal आयन से कनेक्टेड होता है और बाकी कार्बोनिल या कुछ कार्बोनिल आपके दो या तीन से कनेक्टेड हो सकते हैं। नॉन ब्रिजिंग carbonyl complexes को बेसिकली हम टर्मिनल carbonyl complexes बोल सकते हैं, आ, क्योंकि इस केस में आपका कार्बोनिल आपका सिर्फ एक मेटल से ही कनेक्टेड होता है। जैसे कि यहाँ एग्जांपल है आपका di manganese <clears throat> deca carbonyl complex. इस केस में सिर्फ टर्मिनल कार्बोनिल होते हैं। यहाँ आपके सामने एक सिस्टमेटिक डायग्राम है, जैसे आप देख सकते हैं कि म्यू टू ब्रिजिंग में बेसिकली carbonyl ligand है जो कि दो मेटल से कनेक्टेड है, और म्यू थ्री ब्रिजिंग में आपका carbonyl ligand है जो कि बेसिकली तीन मेटल आयन से कनेक्टेड है, और एक नॉन ब्रिजिंग या टर्मिनल carbonyl ligand है जो कि सिर्फ एक मेटल से कनेक्टेड है। जो एग्जाम्पल आपको बताए थे उनके स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से हैं। पहला आप देख सकते हैं डाई आयरन वाला, उस केस में आयरन है और कोबाल्ट है, सॉरी कार्बोनिल है, तो नौ कार्बोनिल है और एक दो आयरन है। इस केस में ब्रिजिंग भी है और इस केस में टर्मिनल भी है। आप देख सकते हैं जो ब्रिजिंग है वो म्यू टू है और म्यू टू यानी कि ब्रिजिंग कार्बोनिल जो है वो बेसिकली दोनों आयरन एटम से कनेक्टेड है। दूसरा आपका म्यू थ्री, म्यू थ्री में बेसिकली आप देख सकते हैं सेंटर की तरफ कि वहाँ पे कुछ कार्बोनिल ऐसे हैं जो कि तीन रोडियम आयन से कनेक्टेड हैं। और तीसरा है आपका नॉन ब्रिजिंग, इस केस में आप देख सकते हैं कोई भी ब्रिजिंग carbonyl ligand नहीं है, सारे के सारे टर्मिनल हैं और हर एक कार्बोनिल सिर्फ एक ही मेटल से ही कनेक्टेड है।
इसके बाद शुरू करते हैं हम नया टॉपिक, वो है आपका preparation of metal carbonyl complexes. Metal carbonyl complexes को हम किस तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं। इसके पांच मेथड हैं ओवरऑल, और इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट है सबसे पहला आपका डायरेक्ट कॉम्बिनेशन। डायरेक्ट कॉम्बिनेशन में बेसिकली जो ट्रांजिशन मेटल है वो ऑलरेडी लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है, और लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट से होने से मतलब क्या है, उसके पास एक सफिशिएंट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है जो कि प्रोवाइड कर सकता है कार्बोनिल लिगेंड को उसके empty anti bonding pi molecular orbital में, ताकि बैक Bonding हो सके in between metal and carbonyl ligand. जैसे आप यहाँ एग्जांपल में देख सकते हैं, निकल है, आयरन है, कोबाल्ट है, ये तीनों ही ऑलरेडी अपने न्यूट्रल ऑक्सीडेशन स्टेट में है और एक कार्बन लिगेंड है, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे इन दोनों को कंबाइन किया है, डायरेक्ट डायरेक्टली कंबाइन किया है और अपने करस्पॉन्डिंग कंपाउंड वो बना देते हैं। दूसरा है आपका रिडक्टिव कार्बोनिलेशन। रिडक्टिव कार्बोनिलेशन हम बेसिकली उसमें यूज़ करते हैं जहां पर ट्रांजिशन मेटल अपना कुछ पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है, plus one, plus two, plus three, और उसमें सबसे पहले हम एक रिड्यूसिंग एजेंट यूज़ करते हैं जो कि पहले उस हायर ऑक्सीडाइज स्टेट में जो मेटल प्रेजेंट है उसको रिड्यूस कर सके, उसको न्यूट्रल स्टेट में ला सके। फिर उसके बाद कार्बन लिगेंड उससे कंबाइन करता है और अपना फाइनली एक प्रोडक्ट देता है मेटल कार्बोनिल का। जैसे कि आपके सामने कुछ कॉम्प्लेक्सेस हैं आ, और उनके स्टार्टिंग मटेरियल में आप देख सकते हैं कि वेनेडियम का हलाइड है, क्रोमियम का हलाइड है, आयरन का भी हलाइड है, मोलिब्डेनम और रुथेनियम, इन सब के हलाइड्स हैं जो कि कुछ रिड्यूसिंग एजेंट से रिएक्ट करते हैं, जैसे कि सोडियम, एल्यूमिनियम, कॉपर और सिल्वर। तो ये इन जो मेटल्स को रिड्यूस करते हैं उनके न्यूट्रल ऑक्सीडेशन स्टेट में, फिर बाद में कार्बोनिल लिगेंड से कंबाइन करके उसका करस्पॉन्डिंग मोनोन्यूक्लियर carbon complexes को प्रोड्यूस करता है। जैसे कि पहला एग्जांपल अगर आप देखें वेनेडियम ट्राइक्लोराइड, इस केस में वेनेडियम की प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो सोडियम मेटल पहले प्लस थ्री को रिड्यूस करके वेनेडियम जीरो यानी कि न्यूट्रल वेनेडियम जनरेट करता है। वो neutral vanadium then react with carbon ligand to form hexacarbonyl vanadium complex. इसी तरीके से बाकी मेटल भी हैं, क्रोमियम, आयरन, मोलिब्डेनम, रूथेनियम, ये भी अपने हिसाब से रिड्यूस एजेंट के साथ रिएक्ट करके neutral metal ion metal atom generate करते हैं, जो कि बाद में कार्बन लिगेंड से रिएक्ट करके अपने corresponding mononuclear metal complexes generate कर देते हैं। कुछ और भी मेटल हैं और या किसी और सॉल्ट फॉर्म में वो अपने रिड्यूस एजेंट से जब रिएक्ट करते हैं, फिर फाइनली फिर वो जब वो कार्बोनिल लिगेंड से रिएक्ट करते हैं पर्टिकुलर टेम्परेचर पे या प्रेशर पे, तो मोनोन्यूक्लियर के बजाय वो पॉलीन्यूक्लियर carbonyl complexes प्रोड्यूस करते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि मैग्नीज का हैलाइड है और मैग्नीशियम आपका रिड्यूसिंग एजेंट है, उस केस में आपका डाई मैग्नीज डेका कार्बोनिल प्रोड्यूस हुआ, जो कि बेसिकली एक पॉलीन्यूक्लियर मेटल कार्बन कॉम्प्लेक्सेस है। इसी तरीके से कोबाल्ट के कुछ और सॉल्ट हैं और एक रूथेनियम का एसिटाइल एसिटोनेट कॉम्प्लेक्स है, जो कि हाइड्रोजन से रिड्यूस होके रूथेनियम एटम जनरेट करता है, जो कि फिर फाइनली carbonyl ligand से रिएक्ट करके रूथेनियम का पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्सेस को जनरेट कर देता है, प्रोड्यूस कर देता है। ओके, कई बार ऐसा देखा गया है कि carbonyl ligand अपने आप में ही एक कार्बोनिलेटिंग एजेंट तो है ही, साथ में वो रिड्यूसिंग एजेंट भी है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि ऑस्मियम का या रुथेनियम का एक ऑक्साइड है, जिसमें ऑस्मियम या रुथेनियम ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट में, जैसे कि ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड में आप देखें तो ऑस्मियम की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो उस केस में इसको बहुत ईजिली रिड्यूस किया जा सकता है और carbonyl ligand यहाँ पे इसको रिड्यूस कर देता है, साथ साथ में कंबाइन भी करता है और अपना करस्पॉन्डिंग कॉम्प्लेक्स जनरेट कर देता है। सिमिलरली आपका रुथेनियम का जो ऑक्साइड है वो भी आपका रिड्यूस हो जाता है carbonyl ligand से और अपना करस्पॉन्डिंग कंपाउंड बना लेता है, जो कि एक पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स है। इसके बाद बात करते हैं थर्ड प्रिपरेशन में आपका use of iron pentacarbonyl. Iron pentacarbonyl में जो carbonyl ligand है वो टिपिकल लेबाइल है, टिपिकल रिएक्टिव है और वो किसी से भी रिएक्ट कर सकता है। जैसे कि आप यहाँ इस एग्जांपल में देख सकते हैं टंगस्टन के मॉलिब्डेनम के हैलाइड हैं और जब इनको हम ट्रीटमेंट करते हैं आयरन पेंटाकार्बोनिल से पर्टिकुलर टेम्परेचर पे और एम्बिएंट प्रेशर पे, तो अपने करस्पॉन्डिंग कार्बन कॉम्प्लेक्सेस को वो जनरेट कर लेते हैं। तो इसमें दो स्टेप हुए। पहला है आपका जैसे कि टंगस्टन हेक्साहलाइड है, इसमें टंगस्टन की ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सिक्स, तो टंगस्टन का रिडक्शन भी हुआ, तो जाहिर सी बात है कोई चीज़ ऑक्सीडाइज भी होगी, तो वो ऑक्सीडेशन किस चीज़ का हुआ, आयरन का, जो कि प्रेजेंट है पेंटाकार्बोनिल कॉम्प्लेक्स में, और इसने अपना करस्पॉन्डिंग कंपाउंड बनाया है आयरन डाइक्लोराइड। नंबर फोर है आपका फोटोकेमिकल सिंथेसिस। कुछ मोनोन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्सेस हैं जैसे कि आयरन पेंटाकार्बोनिल या ऑस्मियम पेंटाकार्बोनिल, जब हम इसको कोल्ड कंडीशन में ग्लेशियल एसिटिक एसिड में लेते हैं और फिर इसको रेडिएट करते हैं अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से, तो अपने करस्पॉन्डिंग पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्सेस को प्रोड्यूस करते हैं वो। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि आयरन पेंटाकार्बोनिल को जब हम ट्रीटमेंट करते हैं अल्ट्रावायलेट लाइट से, तो di iron nona carbon complexes produce होता है। नंबर फाइव है आपका थर्मोकेमिकल सिंथेसिस। थर्मोकेमिकल सिंथेसिस भी बिल्कुल फोर्थ सिंथेसिस की तरह ही है। यहाँ अल्ट्रावायलेट लाइट की जगह आपको एक टेम्परेचर प्रोवाइड किया है, जैसे कि डाई कोबाल्ट ऑक्टाकार्बोनिल को जब हाई टेम्परेचर पर हीट करते हैं तो हीट करने के बाद ये और पॉलीमराइज करते हैं और अपना करस्पॉन्डिंग कंपाउंड प्रोड्यूस करते हैं, जो कि हायर वर्जन होता है।
सिंथेसिस के बाद अब बात करते हैं रिएक्शंस की, reactions of metal carbonyl complexes. सबसे पहला, सबसे इंपॉर्टेंट है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कुछ ligands हैं, आइसोसाइनाइड हो गया, ट्राइफिनाइल फॉस्फिन हो गया, पिरिडिन हो गया और ऑर्थोफेनांथ्रीन है। ये रिएक्ट करते हैं आयरन के या निकल के या मैग्नीज या आयरन के, इनके carbonyl complexes से और अपने करस्पॉन्डिंग पार्शियली सब्स्टिट्यूटेड या फुली सब्स्टिट्यूटेड कंपाउंड को प्रोड्यूस करते हैं। दूसरा है reaction with sodium metal. Sodium metal basically एक रिड्यूसिंग एजेंट है जो कि रिड्यूस कर सकता है कुछ metals के carbonyl complexes को। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं हेक्सा carbonyl क्रोमियम है, इसमें सोडियम से जब ट्रीटमेंट किया तो उसने क्रोमियम को बेसिकली रिड्यूस किया, प्लस एक जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट से माइनस वन या माइनस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में कन्वर्ट किया। जैसे कि इस प्रोडक्ट को देख के लगता है कि इसमें माइनस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है क्रोमियम की। और इसी तरीके से डायमैग्नीज वाला कॉम्प्लेक्स अगर हम देखें तो उस केस में मैग्नीज की माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी। तीसरा है रिएक्शन विद हैलोजन। हैलोजन्स बहुत सारे metal carbonyl complexes से रिएक्ट करता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि आयरन पेंटा carbonyl complexes से जब इसका हैलोजन से ट्रीटमेंट किया तो एक पार्शियल सब्स्टिट्यूशन हुआ हैलोजन से थ्रू। और दूसरे केस में भी आप देख सकते हैं मॉलिब्डेनम का एक कॉम्प्लेक्स है जिसमें क्लोरीन से ट्रीटमेंट किया तो उसने भी अपना पार्शियली सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट जनरेट किया। कुछ पॉलीन्यूक्लियर complexes को जब हम हैलोजन से ट्रीटमेंट करते हैं तो वो पॉलीन्यूक्लियर आपका के अंदर जो मेटल मेटल बॉन्ड है वो क्लेवेज करता है, ब्रेक करता है और पॉलीन्यूक्लियर से वो कन्वर्ट हो जाता है मोनोन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स में। जैसा कि इस केस में आप देख सकते हैं डाई मैंगनीज कॉम्प्लेक्स जो है वो आपका मोनोन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट हो गया। कुछ केसेस में ऐसा भी देखा गया है कि कंप्लीटली डिकम्पोजिशन हो गया है metal carbonyl complexes का। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं निकिल का टेट्रा कार्बन complexes है और एक कोबाल्ट का carbonyl complexes है, और जब इसका ट्रीटमेंट किया गया हैलोजन से तो उनके करस्पॉन्डिंग सॉल्ट जनरेट हो गए, बेसिकली एक कंप्लीट डिकम्पोजिशन हो गया इनके कॉम्प्लेक्स का। इसके बाद बात करते हैं रिएक्शन विद हाइड्रोजन। हाइड्रोजन जो है वो कुछ carbonyl complexes को रिड्यूस कर सकता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं एक डाई कोबाल्ट कॉम्प्लेक्स है और एक डाई मैग्नीज कॉम्प्लेक्स है। जब हाइड्रोजन गैस से इसका ट्रीटमेंट किया गया तो उन्होंने अपने करस्पॉन्डिंग कंपाउंड बनाया, जिस केस में वो बेसिकली रिड्यूस हुए, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट से माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में कन्वर्ट हो गए।
लास्ट है आपका reaction with nitric oxide. Nitric oxide basically nitrosyl ligand है, जो कि अगर हम, अ, थ्री डी मेटल से ट्रीटमेंट करें तो बेसिकली वो थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर होते हैं। तो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं एक डाई कोबाल्ट कॉम्प्लेक्स है और एक आयरन का कॉम्प्लेक्स है। इन दोनों केसेस में जब हम नाइट्रोसिल लिगेंड से ट्रीटमेंट किया तो इससे करस्पॉन्डिंग पार्शियल सब्स्टिट्यूशन हुआ। अगर मैं बाद वाले की बात करता हूँ, आयरन वाले कॉम्प्लेक्स की बात करता हूँ, तो आयरन पेंटाकार्बोनिल जब नाइट्रोसिल से रिएक्ट किया तो अपना कॉम्प्लेक्स जनरेट किया जो बेसिकली है डाइकार्बोनिल डाई नाइट्रोसिल आयरन कॉम्प्लेक्स। तो दो नाइट्रोसिल आपके इक्विवेलेंट यहाँ हुए तीन कोबाल्ट के, सॉरी कार्बोनिल के, और नाइट्रोसिल बेसिकली थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर है और कार्बोनिल आपका टू इलेक्ट्रॉन डोनर है। तो इलेक्ट्रोकेमिकली भी अगर हम देखें तो यहाँ बैलेंस हुआ और अफेक्टिव एटॉमिक नंबर रूल को भी फॉलो किया जब पार्शियली सब्स्टिट्यूशन हो गया नाइट्रोसिल के द्वारा। इसके बाद बात करते हैं bonding in metal carbonyl complexes. Metal carbon complexes में bonding किस तरह से होती है, इससे जानने से पहले ये ज़्यादा ज़रूरी है कि कार्बन लिगेंड के अंदर खुद कैसे कॉम्प्लेक्स, अ, bonding होती है, मतलब कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में bonding कैसे होती है एक कार्बन लिगेंड या कार्बन मोनोऑक्साइड लिगेंड के अंदर। तो पहला पॉइंट है bonding इन कार्बोनिल लिगेंड या कार्बोनिल मॉलिक्यूल। अच्छा, bonding इन कार्बोनिल मॉलिक्यूल को एक्सप्लेन करने के लिए दो तरीके हैं। वो ऑब्वियस है कि इसको एक्सप्लेनेशन हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के बेस पे कर सकते हैं, लेकिन इसको भी डिस्कस करने के लिए, इलेबोरेट करने के लिए हम इसको दो तरह से कर सकते हैं। पहला आपका बेसिक वर्जन है जो कि यूजफुल हो सकता है कुछ स्कूल लेवल पे, या अगर आप आईआईटी या मेडिकल के एंट्रेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं उस चीज़ के लिए वो बेसिक वर्जन है, और उसमें कोई एसपी मिक्सिंग को हम डिस्क्राइब नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हैं या आप आईआईटी से एमएससी का एंट्रेंस देना चाहते हैं या जैम या may be CSIR NET clear करना चाहते हैं या गेट क्लियर करना चाहते हैं, तो बेटर है कि आप हायर वर्जन देखें, एडवांस वर्जन देखें एक्सप्लेनेशन का, जिसमें हमने एसपी मिक्सिंग को भी डिस्क्राइब किया है। पहले बात कर लेते हैं basic version without SP mixing. तो कार्बन है, ऑक्सीजन है एक कार्बन लिगेंड में। कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है सिक्स और वैलेंस इलेक्ट्रॉन के, अ, काउंट होते हैं इसमें फोर, और दूसरी तरफ ऑक्सीजन है जिसका एटॉमिक नंबर है एट और उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट है सिक्स, और उसके हिसाब से उनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई कार्बन की one S two, two S two, two P two, और ऑक्सीजन की हो गई one S two, two S two, two P four. तो एक केस में चार इले-, वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, एक केस में छः वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अगर आपके सामने एक टेबल है एटॉमिक ऑर्बिटल आयोनाइजेशन एनर्जी की, जिसमें one S, two S, two P के कितनी एनर्जी है, कितनी पोटेंशियल एनर्जी है, वो मेंशन की हुई है। आप देख सकते हैं कि ऑक्सीजन के केस में ज़्यादा नेगेटिव वैल्यू है इसके करस्पॉन्डिंग ऑर्बिटल के हिसाब से, जो सेम एनालॉजीज को अगर हम देखें कार्बन के, जैसे कि फॉर एग्जांपल कार्बन का वन एस का पोटेंशियल एनर्जी है minus three zero eight electron volt, जबकि ऑक्सीजन का माइनस फोर एट टू। और बाकी आप टू एस और टू पी में भी कंपेयर कर सकते हैं, वहाँ दोनों केसेस में भी ज़्यादा नेगेटिव वैल्यू आपको मिलेगी, यानी कि ओवरऑल कम पोटेंशियल एनर्जी मिलेगी ऑक्सीजन के केस में, क्योंकि ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है as compare to the carbon atom. तो ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से मतलब क्या है कि उसके इलेक्ट्रॉन ज़्यादा क्लोज होंगे ऑक्सीजन से, तो उसकी वजह से उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम हो जाएगी। चलिए अब बात करते हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी की बेसिक वर्जन के हिसाब से। सबसे पहला स्टेप है आपका कार्बन का वन एस ऑर्बिटल ओवरलैप करेगा ऑक्सीजन के वन एस ऑर्बिटल से। इन दोनों के एटॉमिक ऑर्बिटल जब ओवरलैप करेंगे, कंबाइन करेंगे, तो जनरेट करेंगे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, वो भी दो, एक होगा Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, एक होगा एंटी Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। जो Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है उसको हमने डिनोट किया है वन सिग्मा से, और जो एंटी Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है उसको हमने डिनोट किया है टू सिग्मा से। ठीक, वन एस कार्बन के दो इलेक्ट्रॉन हैं, ऑक्सीजन के वन एस में भी दो इलेक्ट्रॉन हैं। जब ये दोनों कंबाइन करेंगे, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जनरेट करेंगे, तो जो पहले दो इलेक्ट्रॉन हैं वो आपके फिल कर देंगे आप वन सिग्मा में, और जो बाद वाले दो इलेक्ट्रॉन हैं वो आप फिल कर देंगे टू सिग्मा में। पहले और बाद से मतलब क्या है कि ऑक्सीजन जो है ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अगर आप देखें कि Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल यानी कि वन सिग्मा ज़्यादा क्लोज है one S orbit atomic orbital oxygen के, तो जो दो इलेक्ट्रॉन आएंगे Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में वन सिग्मा में, वो बेसिकली ऑक्सीजन से आएंगे, कंट्रीब्यूशन ऑक्सीजन का होगा। दूसरी तरफ जो two sigma anti bonding molecular orbital है उसकी एनर्जी ज़्यादा क्लोज है कार्बन से, तो उसके अंदर जो दो इलेक्ट्रॉन आपने फिल किए हैं वो आएंगे आपके कार्बन एटम से। ठीक, उसके बाद कार्बन का टू एस और ऑक्सीजन का टू एस, ये दोनों भी आपस में कंबाइन करेंगे, और जब ये आपस में कंबाइन करेंगे तो ये जनरेट करेंगे bonding molecular orbital, anti bonding molecular orbital. जो Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल वो बेसिकली थ्री सिग्मा है, और जो एंटी Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल इसको डिनोट किया फाइव सिग्मा से। ठीक, अब कार्बन के टू एस में भी दो इलेक्ट्रॉन है और ऑक्सीजन के टू एस में भी दो इलेक्ट्रॉन है। तो जब हम इलेक्ट्रॉन को फिल करेंगे तो जो दो इलेक्ट्रॉन हमने फिल किए हैं थ्री सिग्मा में, यानी कि Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में, वो बेसिकली ऑक्सीजन से आए हैं। और उसी तरीके से फाइव सिग्मा आपका क्लोज है टू एस के ऑक्सी कार्बन के, तो जो फाइव सिग्मा जो इलेक्ट्रॉन जो है, में दो इलेक्ट्रॉन फिल किए हैं वो बेसिकली कार्बन से आएंगे।
इसके बाद बात करते हैं कार्बन का जो टू पी एस में दो इलेक्ट्रॉन है और ऑक्सीजन के जो टू पी एस में चार इलेक्ट्रॉन है, ये भी आपस में कंबाइन करेंगे और अपने करस्पॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जनरेट करेंगे। तो जब कार्बन का टू पी और ऑक्सीजन का टू पी कंबाइन करते हैं तो ये जनरेट करते हैं bonding molecular orbital, anti bonding molecular orbital. तो फोर सिग्मा और वन पाई ये bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है और टू पाई एंड सिक्स सिग्मा ये आपके एंटी bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हैं। वन पाई या टू पाई या बेसिकली पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ये आपका डब्ल्यू डी जनरेट है और इसमें फोर इलेक्ट्रॉन हम फिल करते हैं। तो कार्बन के पास टू पी में दो इलेक्ट्रॉन थे, ऑक्सीजन के पास टू पी में चार इलेक्ट्रॉन, तो ओवरऑल हमारे पास छह इलेक्ट्रॉन है फिल करने के लिए। तो फोर सिग्मा में हमने दो इलेक्ट्रॉन फिल किए, वन पाई में हमने चार इलेक्ट्रॉन फिल किए, ओवरऑल छह इलेक्ट्रॉन फिनिश हो गए। तो two pi and six sigma ये दोनों एंटी bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हैं, ये दोनों एम्प्टी रहेंगे, खाली रहेंगे, क्योंकि कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं बचा फिल करने के लिए। ठीक, तो अब बात करते हैं फोर सिग्मा और वन पाई, ये दोनों ही क्लोज हैं ऑक्सीजन से, और जबकि टू पाई और सिग्मा दोनों ही क्लोज हैं आपके कार्बन से, मतलब कार्बन के टू पी से। तो हम ये कह सकते हैं कि फोर सिग्मा और वन पाई में जो छह इलेक्ट्रॉन है, जिसमें बेसिकली ओवरलैपिंग से पहले चार इलेक्ट्रॉन तो ऑक्सीजन के ही थे, मतलब 66% ऑक्सीजन डेंसिटी तो सॉरी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तो ऑक्सीजन की ही थी। अब यहाँ पर होगा छह इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ऑब्वियसली वो कुछ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विड्रॉ करेगा, तो 66% से वो डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी, वो इंक्रीज होके ज़्यादा हो जाएगी। तो हम ये कह सकते हैं कि, और दूसरा रीज़न वो भी है कि फोर सिग्मा वन पाई आपका ऑक्सीजन के टू पी से क्लोज है। तो ओवरऑल समराइज, समराइज मैं ऐसे कर सकता हूँ कि फोर सिग्मा और वन पाई बेसिकली आपका ऑक्सीजन से ड्राइव हुए हैं और यहाँ ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, और जो कुछ भी दो इलेक्ट्रॉन पहले कभी कार्बन के थे उसका कुछ पोर्शन, कुछ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑक्सीजन ने विड्रॉ कर ली। ठीक, तो फोर सिग्मा और वन पाई बेसिकली ऑक्सीजन का पार्ट है और टू पाई और सिक्स सिग्मा बेसिकली कार्बन का पार्ट है, आप ऐसे समझ सकते हैं। हाईएस्ट ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है फाइव सिग्मा, जो कि बेसिकली कार्बन का पार्ट है, और लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है टू पाई, जो कि बेसिकली कार्बन का पार्ट है। तो चाहे होमो हो चाहे लूमो हो, दोनों के दोनों बेसिकली कार्बन एटम से ही कनेक्टेड हैं। ठीक, दूसरा है एक्सप्लेनेशन करने का एडवांस वर्जन, जिसमें बेसिकली हम, आ, एसपी मिक्सिंग को भी कंसिडर करते हैं। और एसपी मिक्सिंग का मतलब क्या है कि आप देख सकते हैं कि टू एस जो है आपका कार्बन का और टू पी कार्बन का, दोनों की एनर्जी ऑक्सीजन के टू पी के क्लोज है। जैसे कि आप देख सकते हैं कार्बन का टू पी का वन माइनस नाइनटीन के आसपास और सॉरी कार्बन का टू एस है माइनस नाइनटीन के आसपास और कार्बन का टू पी है माइनस टेन के आसपास, जबकि ऑक्सीजन का टू पी है माइनस सिक्सटीन के आसपास। ऑलमोस्ट सब तीनों आपस में एक दूसरे के क्लोज हैं। तो कार्बन का टू एस और कार्बन का टू पी ये दोनों आपस में और साथ में फिर ऑक्सीजन के टू पी, यानी कि ये तीनों एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में कंबाइन करके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जनरेट करेंगे। इसका मतलब होता है एसपी मिक्सिंग, एस ऑर्बिटल और पी ऑर्बिटल आपस में मिक्स किए। जब ये आपस में मिक्स करेंगे तो थोड़ा सा एनर्जी लेवल में चेंज आएगा और इसको कंफर्म किया है एक कन्वेंशनल ए बी इनिशियो कैलकुलेशन ने, एक मैथमेटिकल टूल है उसके बेस पे ये चीज़ कंफर्म हो चुकी है। तो जब ये एसपी मिक्सिंग होगी तो मिक्सिंग होने से क्या होगा कि जो फाइव सिग्मा है उसकी एनर्जी थोड़ी सी कम हो जाएगी, मतलब और नेगेटिव हो जाएगी, तो वो नीचे की तरफ बैंड हो जाएगा। दूसरी तरफ फोर सिग्मा की एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी, यानी कि कम पॉजिटिव कम नेगेटिव हो जाएगा, वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठ जाएगा, ताकि फाइव सिग्मा, वन पाई और फोर सिग्मा तीनों आपस में एक दूसरे के बहुत क्लोज हो जाएं, क्योंकि यहाँ पर एक एसपी मिक्सिंग हुई है। लेकिन क्लोज ही हुए हैं, ऑर्डर में कोई चेंज नहीं आएगा। आपका पहले नंबर पर थ्री सिग्मा था वो वहीं रहेगा, फिर फोर सिग्मा रहेगा, फिर वन पाई रहेगा, फिर फाइव सिग्मा रहेगा, जो जैसा था वो वैसा ही रहेगा, ऑर्डर में कोई चेंज नहीं आएगा। बट एसपी मिक्सिंग होने की वजह से एनर्जी की वैल्यू में चेंज आ जाएगा। ठीक है, बाकी सब कुछ वही है, हाईएस्ट ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल वही फाइव सिग्मा रहेगा, लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड अभी भी वही टू पाई रहेगा, और दोनों ही हाईएस्ट ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल दोनों ही क्लोज हैं कार्बन के टू पी से। तो हम ये कह सकते हैं फिर से वही बात कि फाइव सिग्मा और टू पाई कार्बन एटम के थ्रू ही कनेक्टेड हैं। ओके, अब बात करते हैं bonding in metal carbonyl complex, मतलब मेटल और carbonyl लिगेंड के बीच में किस तरह से Bonding हुई है। और ये जो Bonding होती है इसको हम नॉर्मली बोलते हैं Synergic Effect, इस फिनोमिना को। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि जो हाईएस्ट ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है वो फाइव सिग्मा है और लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड जो है जिसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है वो आपका टू पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। अच्छा, चाहे फाइव सिग्मा हो चाहे टू पाई हो, दोनों के दोनों ही एंटी Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हैं। ठीक, five sigma anti bonding molecular orbital का इलेक्ट्रॉन होने की वजह से अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट करना चाहेगा ताकि carbonyl लिगेंड स्ट्रांग हो पाए, कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड स्ट्रांग हो पाए, उसका बॉन्ड ऑर्डर बढ़ सके, Bonding स्ट्रेंथ बढ़ सके।
दूसरी तरफ जो टू पाई है वो एंटी bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, बट उसकी एनर्जी बहुत कम है, बहुत कम इन सेंस अगर मैं टू पी से कंपेयर करूं तो वो थोड़ा सा ही ऊपर है, तो बहुत ईजिली वो किसी भी मेटल के फील्ड इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकता है अपने anti bonding two pi molecular orbital में। तो इस मोड से वो हो गया पाई एक्सेप्टर और फाइव सिग्मा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने से बन गया वो सिग्मा डोनर। तो दो तरह से bonding पॉसिबल है। पहला आपका metal carbon sigma bond formation. इस केस में carbonyl ligand अपने फाइव सिग्मा जो एंटी bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन से फाइव सिग्मा दो इलेक्ट्रॉन वो दो डोनेट करेगा मेटल के एम्प्टी डी ऑर्बिटल में। मेटल के पास अगर कोई वैकेंट डी ऑर्बिटल है तो वहां पर वो अपने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को जो फाइव सिग्मा इलेक्ट्रॉन है वो उसको एक्सेप्ट कर सकता है। तो आप सिस्टमेटिक डायग्राम में भी देख सकते हैं एक हेड टू हेड ओवरलैपिंग हो रही है मेटल के डी ऑर्बिटल से और कार्बोनिल के एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल से। इस हेड टू हेड ओवरलैपिंग में बेसिकली फाइव सिग्मा इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है carbonyl ligand और मेटल अपने वैकेंट डी ऑर्बिटल में एक्सेप्ट कर रहा है। दूसरी तरफ है आपका metal carbon pi bond formation. इस केस में क्या है कि मेटल के पास अगर कोई फील्ड इलेक्ट्रॉन है, फील्ड डी इलेक्ट्रॉन है, तो वो डोनेट कर देगा मेटल के empty two pi anti bonding molecular orbital में। तो इस तरीके से carbonyl ligand अपने anti bonding two pi molecular orbital में मेटल के फील्ड इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगा। ठीक, ये बेसिकली एक पाई बॉन्ड टाइप हो गया जिसका नाम दिया गया d pi dash pi star overlap. तो जब कभी भी मेटल अपने फील्ड इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा कार्बन को, तो कार्बन या कार्बोनिल के पास ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हो जाएगी पाई इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के बाद। जब उसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा हो जाएगी तो बेसिकली उसका सिग्मा डोनर पावर बढ़ जाएगा, और जब उसका सिग्मा डोनर पावर बढ़ जाएगा तो वो सिग्मा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा। जब वो सिग्मा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा मेटल के एम्प्टी डी ऑर्बिटल में, तब उसके बाद इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगी। तो ऐसे करने से उसकी पाई एक्सेप्टेंस टेंडेंसी बढ़ जाएगी। तो कहने का कंक्लूजन ये है कि सिग्मा डोनर पाई एक्सेप्टेंस टेंडेंसी को बढ़ाता है और पाई एक्सेप्टेंस सिग्मा डोनर को टेंडेंसी को बढ़ाता है, यानी कि सिग्मा डोनर या पाई एक्सेप्टेंस, यानी कि सिग्मा bonding या पाई bonding, दोनों ही एक दूसरे को रीइंफोर्स करते हैं, दोनों ही एक दूसरे को प्रमोट करते हैं, और इस तरह के रीइंफोर्समेंट को हम बोलते हैं Synergic Effect.
और इसी की वजह से ही एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनता है एक मेटल के और कार्बोनिल लिगेंड में, और इसी वजह से ही कार्बोनिल मेटल के लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में ही मेटल कॉम्प्लेक्सेस को स्टेबलाइज कर पाता है। बस बात यह है कि कार्बोनिल लिगेंड की एक ऑप्टिमम ऑर्बिटल होना चाहिए और मेटल के पास भी एक ऑप्टिमम ऑर्बिटल होना चाहिए। जैसा कि यहाँ दिखाया गया है कि मेटल का जो फील्ड डी इलेक्ट्रॉन है वो डी एक्स वाई का अगर होगा तो वो ओवरलैप कर सकता है एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, जो कि basically pi two P x star या पाई टू पी वाई स्टार है। सिनर्जिक बॉन्ड बना है या Synergic Effect हुआ है, इससे कोई कुछ एविडेंस हो सकते हैं। तो इसका जो एविडेंस है सबसे क्लियर कट जो दिखाई देता है वो दिखाई देता है I R spectroscopy में, जिसको हम एफ टी I R भी बोलते हैं। तो अगर हम इसको समझें पहले तो Stretching Frequency या जो फोर्स है किसी भी बॉन्ड की, उसको अगर हम इसको स्ट्रेस करें, कोई एनर्जी प्रोवाइड करें ताकि वो बॉन्ड स्ट्रेस हो सके, तो उसका एक फॉर्मूला है, वो है आपका Stretching Frequency equal to one upon two pi root K upon mu. ये जो के है बेसिकली फोर्स कांस्टेंट है, यानी कि Stretching Frequency डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है फोर्स कांस्टेंट के। और फोर्स कांस्टेंट डिपेंड करता है कि बॉन्ड ऑर्डर क्या है या बॉन्डिंग स्ट्रेंथ क्या है। अगर <clears throat> बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा है, बॉन्डिंग स्ट्रेंथ ज़्यादा है, बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा है, तो उतनी ही ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी उस बॉन्ड को स्ट्रेस करने में, तो उतना ही ज़्यादा फोर्स कांस्टेंट होगा, और फोर्स कांस्टेंट ज़्यादा होने से Stretching Frequency भी ज़्यादा हो जाएगी। <clears throat> यहाँ आपके सामने एक बॉन्ड ऑर्डर का फॉर्मूला है जो कि है number of electron in bonding molecular orbital minus number of electron in anti bonding molecular orbital divide by two. तो अगर कार्बन लिगेंड अपने एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के फाइव सिग्मा इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है सिग्मा डोनेशन में मेटल के डी ऑर्बिटल में, तो बेसिकली वो अपने एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, तो जिसकी वजह से वो और ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड। और क्योंकि कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड स्ट्रांग हो गया है, बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज करेगा, और जब बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज करेगा तो Stretching Frequency भी कार्बन ऑक्सीजन की इंक्रीज करेगी। दूसरी तरफ कार्बोनिल लिगेंड जब अपने anti bonding pi molecular orbital यानी कि टू पाई में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी विड्रॉ करेगा, एक्सेप्ट करेगा, मेटल के फील्ड इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, तो बेसिकली वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है अपने एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। ऐसा करने से वो पहले से कम स्टेबल होगा बॉन्ड, पहले से कम स्टेबल हो जाएगा carbonyl ligand. ऐसे से, ऐसा करने से कार्बन ऑक्सीजन का जो बॉन्ड ऑर्डर है वो कम हो जाएगा और Stretching Frequency भी ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। तो सम कंक्लूजन ये है कि सिग्मा डोनेशन Stretching Frequency को इंक्रीज करता है, पाई एक्सेप्टेंस Stretching Frequency को डिक्रीज करता है। दूसरी तरफ बॉन्ड ऑर्डर मेटल का और कार्बन का, चाहे सिग्मा डोनेशन हो चाहे पाई एक्सेप्टेंस हो, दोनों केसेस में बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज करता है। Factor affecting the stretching frequency of carbon oxygen bond in carbonyl ligand, कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि Stretching Frequency को चेंज कर सकते हैं। पहला आपका bonding modes of carbonyl ligand, के carbonyl ligand का bonding मोड्स क्या है, किस तरह का बॉन्ड है, किस एनवायरनमेंट में है। यहाँ आपके सामने कुछ टाइप ऑफ carbonyl मेंशन है। अगर carbonyl फ्री स्टेट में है, एकदम गैसेस स्टेट में है, तो Stretching Frequency carbon oxygen bond की होगी 2143 सेंटीमीटर इनवर्स। और अगर टर्मिनल carbonyl मतलब carbonyl ligand मेटल के साथ बॉन्डेड है और सिर्फ एक ही मेटल है, तो Stretching Frequency थोड़े कम हो जाएगी और वो हो जाएगी 1850 से लेके 2120। <coughs> दूसरी तरफ है आपका म्यू टू carbonyl, इस केस में carbonyl ligand कनेक्टेड है दो मेटल से, तो Stretching Frequency और कम हो गई 1750 से लेके 1850। लास्ट है आपका म्यू थ्री carbonyl, इस केस में carbonyl ligand कनेक्टेड है तीन मेटल से, Stretching Frequency और कम हो गई 1620 से 1730 पहुंच गई। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे मेटल आयन हम इंक्रीज करते जा रहे हैं, number of metal atom increase करते जा रहे हैं, वैसे वैसे Stretching Frequency कम होती जा रही है। अगर हम सबसे पहले केस में बात करें टर्मिनल वाले केस में, वहां पर 2143 से कम होके 1850 से लेकर 2120 तक पहुंच गई। तो जैसा कि हमने अभी प्रीवियस स्लाइड में देखा था कि sigma donation basically Stretching Frequency को इंक्रीज करता है और पाई एक्सेप्टेंस Stretching Frequency को डिक्रीज करता है। यहां पर हमने देखा ओवरऑल Stretching Frequency कम हो रही है। इसका मतलब कि अगर हम कंपेयर करें सिग्मा डोनर पावर या pi acceptance pi acceptance power, overall conclusion ये निकलेगा based on the IR spectra के carbonyl ligand की पाई एक्सेप्टिंग टेंडेंसी ज्यादा है उसकी सिग्मा डोनेशन पावर से, वो ही डोमिनेट किया, उसके डोमिनेट करने की वजह से ओवरऑल Stretching Frequency कम हो गई। तो जैसे जैसे number of metal ion increase करते जाओगे म्यू टू में या म्यू थ्री में, वैसे वैसे Stretching Frequency कम होती जा रही है।
यहाँ पे आपके सामने एक एग्जाम्पल है हेक्सा कार्बोनिल क्रोमियम कॉम्प्लेक्स, जिसका एक सिंगल Stretching Frequency है 2000 सेंटीमीटर इनवर्स। दूसरी तरफ है आपका डाइकोबाल्ट ऑक्टा कार्बोनिल, इस केस में दो पीक मिलेंगे आईआर स्पेक्ट्रा में, एक है आपकी 2000 से लेकर 2100 के रेंज में, जो कि बताता है यह टर्मिनल carbonyl ligand के करस्पॉन्ड है। दूसरा है आपका एक और पीक मिला जिसका रेंज है 1886 से लेकर 1857, जो कि एक ब्रिजिंग कार्बोनिल की रेंज में आता है। इसका मतलब क्या हुआ कि डाइकोबाल्ट ऑक्टा कार्बन कॉम्प्लेक्सेस में दो तरह के कार्बन लिगेंड, एक है आपका ब्रिजिंग, एक है आपका टर्मिनल। सेकंड फैक्टर है आपका चार्ज ऑन द complex. यहाँ आपके सामने कॉम्प्लेक्सेस दिए हुए हैं, एक है आपका टेट्रा कार्बोनिल निकल, दूसरा है आपका tetra carbonyl cobalt with minus one charge, एक है आपका tetra carbonyl iron with two negative charge, और लास्ट में आपका दिया हुआ है फ्री कार्बोनिल। अगर मैं इन तीनों कॉम्प्लेक्सेस की बात करूं तो तीनों कॉम्प्लेक्सेस में number of ligand and type of ligand सब सेम है। तीनों केसेस में ही चार कार्बोनिल लिगेंड है। अच्छा, तीनों ही आपके डी टेन सिस्टम है, सिस्टम भी सेम है, तो डिफरेंसेस क्या है? डिफरेंसेस सिर्फ चार्ज का है। निकल के केस में जीरो चार्ज है, कोबाल्ट के केस में माइनस वन चार्ज है, आयरन के केस में दो नेगेटिव चार्ज है। अब बात करते हैं Stretching Frequency की। अगर आप Stretching Frequency देखें तो निकल के केस में Stretching Frequency है 2060, कोबाल्ट में वैल्यू कम हो गई और आयरन में और कम हो गई। ठीक, अगर हम बात करें सबसे पहले आयरन को केस में, आयरन के केस में आयरन कॉम्प्लेक्स में आयरन पे टू नेगेटिव चार्ज है, मतलब उसके पास बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन, अ, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, जो कि वो इजीली डोनेट कर सकता है कार्बोनिल लिगेंड के एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। तो इस केस में पाई एक्सेप्टेंस बहुत ज़्यादा होगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को ज़्यादा ही एक्सेप्ट कर लेगा, जिसकी वजह से कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड सबसे वीकेस्ट हो जाएगा और इसी वजह से इसकी Stretching Frequency आई 1790। कोबाल्ट के केस में टू नेगेटिव की जगह वन नेगेटिव है, मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तो है बहुत ज़्यादा है, लेकिन आयरन के कम कंपेयर में कम है, तो उसके, उसमें कोबाल्ट के केस में कंपैरेटिवली थोड़ा कम electron density carbonyl ligand accept करेगा, तो इस वजह से उसका Stretching Frequency आयरन के कंपेयर में थोड़ा सा ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ कम पाई इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट हुआ है। तीसरा है आपका निकल का कॉम्प्लेक्स, जिसमें जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है, उसमें एक लिमिटेड अमाउंट ही निकल इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को प्रोवाइड कर सकता है कार्बन लिगेंड के anti bonding pi molecular orbital में, जिसकी वजह से इसमें Stretching Frequency है 2060।
और उसी के हिसाब से उनके बॉन्ड ऑर्डर आप देख सकते हैं कार्बन ऑक्सीजन का। एक और एग्जांपल देख लेते हैं जिसमें डी सिक्स सिस्टम है। तो हेक्सा carbonyl complexes हैं सारे। आयरन वाले केस में टू पॉजिटिव चार्ज है, मैंगनीज में प्लस वन चार्ज है, क्रोमियम न्यूट्रल है, वेनेडियम में माइनस वन चार्ज है, टाइटेनियम में टू नेगेटिव चार्ज है। तो इन सभी केसेस में कार्बन लिगेंड है, छः carbonyl ligand है, डी सिक्स सिस्टम है। तो डिफरेंस क्या बचा? सिर्फ चार्ज का। तो टाइटेनियम में आपका टू नेगेटिव चार्ज है, तो उस केस में सबसे ज़्यादा पाई एक्सेप्टेंस होगा और इसी वजह से Stretching Frequency सबसे कम आई वन सेवन फोर एट। तो नेगेटिव चार्ज का तो ऑलरेडी हम डी टेन सिस्टम के बेस पे कर चुके हैं। बात करते हैं मैग्नीज वाले में जिसमें प्लस वन चार्ज है। तो मैग्नीज में क्योंकि प्लस वन चार्ज है तो बहुत लिमिटेड अमाउंट ही इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को वो ट्रांसफर कर सकता है, बहुत लिमिटेड अमाउंट में। <clears throat> तो जिसकी वजह से आ, उसकी Stretching Frequency आई टू वन ज़ीरो ज़ीरो। आयरन के केस में उसके पास आयरन में ऑलरेडी टू प्लस चार्ज है, मतलब ऑलरेडी एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मेटल है। उस केस में आ, उसकी Stretching Frequency ऑब्जर्व की गई कार्बन ऑक्सीजन की टू टू ज़ीरो फोर। बात यह है कि फ्री कार्बन की है टू वन फोर थ्री और आयरन के केस में आई टू टू ज़ीरो फोर। मतलब क्या है, Stretching Frequency इस कॉम्प्लेक्स में उल्टा ज़्यादा है। इसका मतलब क्या हुआ कि आयरन जो कि प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, इसने बेसिकली इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफ़र की ही नहीं, और अगर की भी है तो वो डोमिनेट नहीं किया, सिग्मा डोनर पावर कार्बोनिल का डोमिनेट किया ओवर इट्स पाई एक्सेप्टेंट पावर। और सिग्मा डोनर क्या करता है, Stretching Frequency को इंक्रीज करता है, और इसी वजह से यहाँ पर Stretching Frequency ओवरऑल इंक्रीज कर गई। तो आयरन वाला कॉम्प्लेक्स जो है एक ऐसा एग्जाम्पल है जिस केस में Stretching Frequency फ्री कार्बोनिल से ज़्यादा ऑब्जर्व की गई है। तो जो अभी हमने एक्सपीरियंस किया बेस्ड ऑन द रिजल्ट, इसको हम फिर जनरलाइज कर सकते हैं कि फ्री कार्बोनिल में मैक्सिमम आती है Stretching Frequency, then metal carbonyl cation में, फिर न्यूट्रल में, और लास्ट में आपका मेटल कार्बोनिल अनाइन में। और थर्ड फैक्टर है आपका pi acid ligand. Pi acid ligand क्या है, क्या, किस तरह से अफेक्ट कर सकता है, पहले ये जानना जरूरी है कि Pi-acid ligand बेसिकली होते क्या हैं। Pi-acid ligand बेसिकली वो लिगेंड होते हैं जो कि पाई इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं अपने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विड्रॉ करके और अपने low lying vacant pi orbital या एंटी बॉन्डिंग पाई ऑर्बिटल में एक्सेप्ट करते हैं, और ऐसे लीगेंड को हम बोलते हैं पाई एसिड या पाई एक्सेप्टर लीगेंड। जैसे कि कार्बोनिल को हमने डिस्कस किया ही था। इसके अलावा नाइट्रोसिल है, आइसोसाइनाइड है, फॉस्फिन है। तो कार्बोनिल की तरह इनमें भी ये एक प्रॉपर्टी होती है इनकी भी कि ये लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट के मेटल में स्टेबलाइज कर लेते हैं।
ओके, तो डोनर और पाई एक्सेप्टर टेंडेंसी carbonyl ligand की एक दूसरे से कॉम्पीट करती है। अगर किसी भी मेटल complexes में दोनों साइड पे या सारे के सारे लिगेंड carbonyl ligand हैं, तो carbonyl ligand के trans पोजीशन पे अगर कोई दूसरा carbonyl ligand है या बाकी किसी और पोजीशन पे भी carbonyl ligand है, तो सब एक दूसरे को एवरेज आउट करके कोई एक सिंगल वैल्यू देते हैं Stretching Frequency की। लेकिन अगर किसी carbonyl ligand के trans पोजीशन पे कोई वीक Pi-acid ligand है, मतलब उसके कंपेयर में, carbonyl ligand के कंपेयर में कोई वीक carbonyl ligand है, उस केस में Stretching Frequency उस पर्टिकुलर carbonyl ligand की थोड़ी सी अलग हो जाती है। मान लीजिए कि अगर मैंने कोई वीकर Pi-acid ligand से रिप्लेस कर दिया किसी एक carbonyl ligand को जो कि इसकी trans पोजीशन पे, क्योंकि वो वीकर Pi-acid ligand है, तो उस केस में उसकी टेंडेंसी, मेटल के फील्ड डी इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी कम हो जाएगी। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि मेटल है और इसका एक डी ऑर्बिटल ड्रॉ किया गया है, तो अगर carbonyl ligand के trans पोजीशन पर जो लिगेंड है अगर उसका पाई एक्सेप्टेंस टेंडेंसी कम होगा तो मेटल के पास एक सफिशिएंट डेंसिटी हो जाएगी इलेक्ट्रॉन की, अब वो carbonyl ligand को डोनेट कर सकेगा। तो ऐसे केस में कार्बोनिल और भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विड्रॉ कर लेगा मेटल के फील्ड इलेक्ट्रॉन से, ऑर्बिटल से। तो उस केस में क्योंकि उसने अपने एंटी बॉन्डिंग पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ किया है, तो ऐसे केस में उसका Stretching Frequency कम हो जाएगा और कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड वीक होगा, जबकि मेटल कार्बन का बॉन्ड स्ट्रॉन्गर हो जाएगा। इसको आप एक एग्जांपल के तौर पे आप यहाँ देख सकते हैं, metal carbon complexes है metal carbonyl का, मॉलिब्डेनम कार्बोनिल का, और दूसरा है हमने तीन carbonyl ligand को रिप्लेस किया है पिरिडीन से। तो पिरिडीन जो है जब हम तीन कार्बोनिल से रिप्लेस करते हैं तो कार्बोनिल की Stretching Frequency कम हो गई। ये Stretching Frequency क्यों कम हो गई? क्योंकि पिरिडीन एक वीक Pi-acid ligand है जो कि सफिशिएंट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को एक्सेप्ट नहीं करेगा मेटल के फील्ड डी ऑर्बिटल से। ऐसा करने से मॉलिब्डेनम के पास सफिशिएंट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी जो कि फिर वो डोनेट करेगा कार्बोनिल को, और कार्बोनिल इस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को एक्सेप्ट करेगा अपने एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में, जिससे उसका बॉन्ड ऑर्डर कार्बन का और ऑक्सीजन का कम हो जाएगा, उसकी बॉन्डिंग स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, इसकी Stretching Frequency कम हो जाएगी। वही हमने यहाँ देखा कि मॉलिब्डेनम के छः कार्बोनिल में से हम तीन को हमने रिप्लेस किया पिरिडीन से, तो Stretching Frequency कम हो गई।
ये हाइपोथेसिस को फिर फर्दर कंफर्म कर सकते हैं किसी और सीरीज से लेके, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि ट्राइफिनाइल फॉस्फिन है और एक ट्राइक्लोरोफॉस्फिन है। <clears throat> ट्राइफिनाइल फॉस्फिन के केस में Stretching Frequency है 1930, जबकि ट्राइक्लोरोफॉस्फिन में Stretching Frequency है 2030। ट्राइफिनाइल फॉस्फिन एक वीकर Pi-acid ligand है एज कंपेयर टू ट्राइक्लोरोफॉस्फिन। तो ऐसा करने से क्या होगा कि ट्राइफिनाइल फॉस्फिन एक सफिशिएंट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विड्रॉ नहीं कर पाएगा, अ, मेटल से, और मेटल के पास एक अब इनफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी अपने डी ऑर्बिटल में, जो कि वो डोनेट कर पाएगा कार्बोनिल को। कार्बोनिल इस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विड्रॉ कर लेगा पाई एक्सेप्टेंस टेंडेंसी की वजह से। तो ऐसा करने से क्या होगा, उसके एंटी Bonding मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा हो जाएगी। तो वो ज़्यादा होने से क्या होगा, कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड वीक हो जाएगा, बॉन्ड ऑर्डर कम हो जाएगा, स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, Stretching Frequency कम हो गई। वही हमने यहाँ देखा है कि जैसे जैसे ट्राइफिनाइल फॉस्फिन में हमें क्लोरीन, क्लोराइड रिप्लेस करते गए, वैसे वैसे Stretching Frequency कार्बन ऑक्सीजन की बढ़ती गई, क्योंकि हम मूव कर रहे हैं एक better stronger Pi-acid ligand की तरफ। और इन सब डाटा, एक्सपेरिमेंट डाटा के बेस में हमने कुछ समराइज किया, और यहाँ कुछ ऑर्डर है Pi-acid ligand का, जिसमें नाइट्रोसिल सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट Pi-acid ligand है और दूसरे नंबर पे आपका कार्बोनिल आता है। इसके अलावा कुछ वीक Pi-acid ligand भी है, जैसा कि डाइइन है और पिरिडिन है। तो यह आपके तीन पैरामीटर हमने डिस्कस कर लिए हैं जो कि Stretching Frequency को डिस्कस करते हैं। अब हमारा लास्ट टॉपिक बचा है structure of metal carbonyl complexes. किसी भी metal carbonyl complexes का स्ट्रक्चर जानने से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि इसका बैकग्राउंड क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं हाइब्रिडाइजेशन की। हाइब्रिडाइजेशन का मतलब होता है कि किसी एक सिंगल एटम के अंदर कुछ एटॉमिक ऑर्बिटल है जिनकी एनर्जी आसपास है, वो आपस में कंबाइन किए, कंबाइन वो एटॉमिक ऑर्बिटल कंबाइन किए आपस में, क्योंकि उनकी एनर्जी लगभग सेम है। कंबाइन करने के बाद वो जनरेट करेंगे एक न्यू ऑर्बिटल जिसकी एनर्जी बिल्कुल सेम, जिसका शेप बिल्कुल सेम, जिसका साइज बिल्कुल सेम, और ऐसे ऑर्बिटल को हम बोलते हैं हाइब्रिड ऑर्बिटल। फॉर एग्जांपल आप यहाँ टेबल में देख सकते हैं sp हाइब्रिडाइजेशन है एसिटाइलिन के अंदर, एग्जांपल दिया सी टू एस टू। इस केस में एक कार्बन एटम है, कार्बन एटम का एटॉमिक नंबर है six, one S two, two S two, two P four. तो टू एस टू और टू पी टू इनकी एनर्जी कंपैरेटिवली क्लोज है, तो ये आपस में कंबाइन करते हैं एटॉमिक ऑर्बिटल, और कंबाइन करने के बाद एक न्यू ऑर्बिटल जनरेट करते हैं जो कि होता है आपका sp। तो जब कार्बन का s ऑर्बिटल और इसका p ऑर्बिटल आपस में कंबाइन करते हैं तो वो sp हाइब्रिड ऑर्बिटल देते हैं दो, एक s और एक p आपस में कंबाइन करके दो sp हाइब्रिड ऑर्बिटल जनरेट करते हैं जिनका बिल्कुल सेम शेप होता है, सेम साइज होता है, सेम एनर्जी होती है। जैसे आप डायग्राम में देखें तो दोनों के लोब्स एक दूसरे से ऑपोजिट हैं।
तो जब इनसे हाइड्रोजन और कार्बन कंबाइन करते हैं तो उनके इसी अरेंजमेंट में कंबाइन करने की वजह से उनकी ज्योमेट्री लीनियर जनरेट होती है। इसी तरीके से बाकी को आप देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं mono nuclear metal carbonyl complexes. पहला आपका tetra carbonyl complexes of nickel and palladium, दोनों का टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होता है। दूसरा, दूसरा आपका पेंटा carbonyl complexes है आयरन का, रुथेनियम का, ऑस्मियम का, उन दोनों का स्ट्रक्चर है ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। और तीसरा है आपका vanadium, chromium, molybdenum and tungsten, इनके हेक्सा carbonyl complexes जिनका स्ट्रक्चर होता है ऑक्टाहेड्रल। सबसे पहले बात करते हैं निकल टेट्रा carbonyl complex की। निकल का एटॉमिक नंबर होता है 28 और इसके हिसाब से इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी ग्राउंड स्टेट में three D eight four S two four P zero. अब क्योंकि यहाँ चार कार्बोनिल है, एक्साइटेड स्टेट में रीअरेंज किया और एक्साइटेड स्टेट में इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई three D ten four S zero four P zero. अब यहाँ पे जो फोर एस वैकेंट ऑर्बिटल है और जो फोर पी वैकेंट ऑर्बिटल है, इनकी एनर्जी आसपास है, दोनों ही वैकेंट है। ये दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में कंबाइन करके एक चार हाइब्रिड ऑर्बिटल जनरेट करेंगे, जो कि होगा आपका S P three hybrid orbital. ये चारों S P three hybrid orbital vacant हैं, चारों इक्वलेंट हैं, इक्वल एनर्जी है, in equal in every aspect, vacant भी हैं। यहां पर चार कार्बोनिल अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, तो हर एक कार्बोनिल हर एक एस पी हाइब्रिड ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और इस तरीके से, अ, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू एक निकल टेट्रा carbonyl complexes प्रोड्यूस होगा। इस केस में आप देख सकते हैं कि एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है तो इसका मतलब क्या है कि इसकी ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल होगी, और क्योंकि यहाँ पर कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो ये एक डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है और जिसका पॉइंट ग्रुप है टी डी। दूसरा आपका आयरन पेंटा कार्बोनिल, आयरन का एटॉमिक नंबर 26 और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई three D six four S two four P zero. Excited state में पांच लिगेंड की वजह से इसको हमने रीअरेंज किया और एक्साइटेड स्टेट में इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी three D eight four S zero four P zero. अब पांच लिगेंड हैं तो फोर एस ऑर्बिटल, तीन फोर पी ऑर्बिटल और एक आपका जो वैकेंट थ्री डी ऑर्बिटल है, ये आपस में कंबाइन करेंगे। कंबाइन करने के बाद, हाइब्रिडाइज करने के बाद D S P three hybridization के through D S P three hybrid orbital produce करेंगे। ये पांच D S P three hybrid orbital equal in energy हैं, इक्वल इन शेप हैं, इक्वल इन साइज हैं और सारे के सारे वैकेंट हैं।
अब क्योंकि ये पांच वैकेंट हैं तो पांच लिगेंड यहाँ पे अपने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डोनेट कर सकते हैं। जैसे कि कार्बोनिल है, कार्बोनिल अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा into the vacant D S P three hybrid orbital, है ना। ऐसा करने के बाद अब आयरन के पास सफिशिएंट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हो जाएगी, फिर वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डोनेट करेगा कार्बोनिल के vacant antibonding pi molecular orbital में। तो ये जो Synergic Effect है बेसिकली, और इसके थ्रू ये कॉम्प्लेक्स प्रोड्यूस होगा। और क्योंकि ये D S P three hybridization के थ्रू है तो इसकी ज्योमेट्री हो जाएगी ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, जो कि डायमैग्नेटिक है क्योंकि इस केस में कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, और इसका पॉइंट ग्रुप है डी थ्री एच। इसके बाद है आपका हेक्सा कार्बोनिल क्रोमियम कॉम्प्लेक्स। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है 24, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई ग्राउंड स्टेट में थ्री डी सिक्स और फोर एस टू, क्योंकि ये हाफ फील्ड के क्लोज है तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी three D five four S one four P zero. छह लिगेंड है, रीअरेंजमेंट होगा एक्साइटेड स्टेट में और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी three D six four S zero और फोर पी जीरो। और क्योंकि यहाँ पे छह लिगेंड है तो तीन एटॉमिक ऑर्बिटल फोर पी के, एक एटॉमिक ऑर्बिटल फोर एस का और दो वैकेंट थ्री डी एटॉमिक ऑर्बिटल्स, ये आपस में कंबाइन करेंगे, हाइब्रिडाइज करेंगे और हाइब्रिडाइज करने के बाद जो आपको हाइब्रिड ऑर्बिटल देंगे वो होगा आपका डी टू एस पी थ्री। ये D two S P three vacant है और ये सिक्स कार्बन लिगेंड से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वो ड्रॉ कर सकता है, एक्सेप्ट कर सकता है। तो जब कार्बन लिगेंड अपने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डोनेट करेगा, सिग्मा डोनेट करेगा into the D two S P three, तो एक्सेप्ट कर लेगा। उसके बाद क्रोमियम के पास सफिशिएंट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हो जाएगी, फिर वो डोनेट करेगा कार्बोनिल के vacant antibonding pi molecular orbital में, और इस तरीके से सिनर्जिक Bonding होगी और ये कॉम्प्लेक्स प्रोड्यूस होगा। क्योंकि hybridization D two S P three है तो ज्योमेट्री हो जाएगी ऑक्टाहेड्रल, और क्योंकि कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, ये एक डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है और जिसकी पॉइंट ग्रुप है ओ एच। इसके बाद बात करते हैं formation of polynuclear carbonyl complexes. Basically polynuclear complexes बनते क्यों हैं? कुछ ट्रांजिशंस मैटर हैं जिनका ऑड इलेक्ट्रॉन है, जैसे कि मैंगनीज, कोबाल्ट, कॉपर, इन सभी केसेस में इनका एटॉमिक नंबर ऑड है, तो वो कितने भी कार्बोनिल लिगेंड ले लें उनका 36 इफेक्टिव एटॉमिक नंबर रूल फॉलो नहीं होगा। तो इसलिए वो क्या करते हैं, अपना आप को स्टेबलाइज करने के लिए या कहो कि इफेक्टिव एटॉमिक नंबर रूल को फॉलो करने के लिए, ओबे करने के लिए वो polynuclear metal carbonyl complexes produce करते हैं। और ऐसा नहीं है कि आ, सिर्फ ऑड ही करते हैं, इवन भी करते हैं। पहले से एग्जांपल पे देख लेते हैं। डाई मैंगनीज कॉम्प्लेक्स है आपका, इस केस में मैंगनीज का एटॉमिक नंबर है 25, तो 50 इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे आपके दो मैंगनीज से। 10 कार्बोनिल है तो 20 इलेक्ट्रॉन आ गए 10 कार्बोनिल से। और क्योंकि एक मेटल मेटल बॉन्ड है, अच्छा मेटल मेटल बॉन्ड जो है उसको हम 2 इलेक्ट्रॉन काउंट करते हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन आ गया आपके वन मैग्नीज मैग्नीज बॉन्ड से। ओवरऑल इस कॉम्प्लेक्स में 72 इलेक्ट्रॉन हो गए पर एटम 36, मतलब ये complex effective atomic number rule को फॉलो कर रहा है। इसके बाद बात करते हैं कि कुछ और भी, अ, ऐसे मेटल हैं जो कि पॉलीन्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, जैसे कि आयरन। आयरन आपका ट्राई न्यूक्लियर भी हो सकता है और डाई न्यूक्लियर भी हो सकता है, जैसे कि F E three C O twelve and F E two C O nine. और इसके अलावा कुछ और कॉम्प्लेक्सेस भी यहाँ दिए हुए हैं, मैग्नीज के और, अ, कोबाल्ट के और रोडियम के। आप यहाँ देख सकते हैं कि जब दो मेटल होते हैं किसी भी कॉम्प्लेक्स में, उस केस में total number of bond obviously एक ही होगा, मेटल मेटल बॉन्ड, और number of metal metal electron obviously इसके डबल हो जाएंगे, नहीं कि टू हो जाएंगे। जब तीन मेटल होते हैं उस केस में total number of metal metal bond होंगे तीन और total number of metal metal electron होंगे छः। जब चार मेटल होंगे तो उस केस में total number of metal metal bond होंगे सिक्स और ओवरऑल इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे twelve from the metal metal bond formation. लेकिन लास्ट में आप देखें रोडियम के केस में, उस केस में छः मेटल हैं और total number of metal metal bond होगा इस केस में बारह, और इसी वजह से बारह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, काउंट हो जाएंगे आपके मेटल मेटल बॉन्ड फॉर्मेशन से। तो बाई न्यूक्लियर मेटल कॉम्प्लेक्सेस से कुछ एग्जाम्पल आपके सामने हैं। पहला आपका di cobalt octa carbon complex solution में, जो कि ट्राइगोनल बायपिरामिडल है, जिसकी पॉइंट ग्रुप है डी थ्री डी। अगर मैं इसका सॉलिड फेज की बात करूं, उस केस में थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री होती है, जिसका पॉइंट ग्रुप होता है C two V. Basically solid state में ब्रिजिंग कार्बोनिल आ जाते हैं, जिसकी वजह से वो डिस्टॉर्ट हो जाता है। उसके बाद दिया है di iron nona carbon complex, उसमें भी ब्रिजिंग कार्बोनिल है जिसकी वजह से डिस्टॉर्टेड होता है वो थोड़ा, और जिसका पॉइंट ग्रुप है डी थ्री एच। लास्ट में एग्जांपल दिया हुआ है आपका टेक्टिनम का, मैग्नीज का और रीनियम का। ये एक डाई बाई न्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स है मैग्नीज का, टेक्टिनम का और रीनियम का, जिसमें दस कार्बोनिल हैं और जिसकी ज्योमेट्री ऑक्टाहेड्रल और इसका पॉइंट ग्रुप है डी फोर डी। सबसे पहले बात करते हैं डाई मैग्नीज डेका कार्बोनिल की। मैग्नीज है जिसका ग्राउंड स्टेट में उसका एटॉमिक नंबर के हिसाब से पच्चीस है और ग्राउंड स्टेट में इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी इसकी three D five four S two four P zero. Excited state में दोनों मैग्नीज के केस में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी three D six four S zero four P zero. तो लीगेंड के रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें भी हाइब्रिडाइजेशन होगी और दो वैकेंट डी ऑर्बिटल हैं, एक वैकेंट एस ऑर्बिटल और तीन वैकेंट पी ऑर्बिटल है। ये आपस में कंबाइन करके D two S P three hybrid orbital generate करेंगे।
जिसमें सबसे पहले जो ऑड इलेक्ट्रॉन है वाले D two S P three hybrid orbital हैं वो आपस में कंबाइन करके मैग्नीज मैग्नीज बॉन्ड बना देंगे, और बाकी के जो पांच D two S P three hybrid orbital होंगे दोनों मैग्नीज एटम के अंदर, वो दोनों पांच पांच carbonyl ligand के इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेंगे और एक्सेप्ट करने के बाद मतलब ठीक वही प्रोसेस है कि carbonyl ligand अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा सिग्मा डोनेशन से, फिर बाद में मैंगनीज के फिर इलेक्ट्रॉन डोनेट होंगे मेटल के, सॉरी कार्बोनिल के एंटीबॉन्डिंग पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। इस तरीके से एक metal carbonyl बॉन्ड बनता है। अब क्योंकि D two S P three hybridization है तो उसकी ज्योमेट्री हो जाएगी ऑक्टाहेड्रल, सारे अनपेड इलेक्ट्रॉन, सारे पेड इलेक्ट्रॉन हैं तो डायमैग्नेटिक, और इसका पॉइंट ग्रुप है डी फोर डी। दूसरा है आपका डाइकोबाल्ट ऑक्टा कार्बन कॉम्प्लेक्स। इस कॉम्प्लेक्स में सॉलिड स्टेट में दो ब्रिजिंग ligands होते हैं और इसका जो स्ट्रक्चर है हेक्सेन में या किसी सॉल्यूशन के अंदर, उसमें देखा गया है कि कोई भी ब्रिजिंग लिगेंड नहीं है, सारे के सारे टर्मिनल carbonyl ligand हैं, वो भी स्टैगर्ड कन्फॉर्मेशन में। और इसको प्रूव किया गया है आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के थ्रू कि सॉलिड स्टेट में जब इसका आईआर रिकॉर्ड किया गया तो पाया कि दो तरह की Stretching Frequency है, एक है आपकी वेरी, अ, लाई करती है 2000 से लेके 2100 सेंटीमीटर इनवर्स में, जो कि करस्पॉन्ड है टर्मिनल carbonyl के, और दूसरा है आपका 1886 से लेके 1857 सेंटीमीटर इनवर्स में, जो कि करस्पॉन्ड है ब्रिजिंग carbonyl ligand के सॉल्यूशन फेज के हिसाब से। और सॉल्यूशन फेज में आपका सिर्फ एक सिंगल पीक मिलता है जो कि 2000 से 2100 के बीच में होता है। इसका मतलब होता है कि सॉल्यूशन फेज में सिर्फ टर्मिनल carbonyl ही एग्जिट कर रहा है। चलिए स्ट्रक्चर की बात करते हैं। पहला सॉल्यूशन के फेज में dicarbonyl, sorry dicobalt octacarbonyl. Cobalt है एटॉमिक नंबर 27, ग्राउंड स्टेट में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी three D seven, four S two, four P three. Okay, तो एक्साइटेड स्टेट में लिगेंड के हिसाब से इसको रीअरेंज किया और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई three D nine, four S zero and four P zero. तो इस केस में जो ऑड इलेक्ट्रॉन वाला डी ऑर्बिटल है और साथ में जो vacant four S and four P atomic orbital है, ये आपस में कंबाइन करके D S P three hybridization और इसके through D S P three hybrid orbital produce करेंगे। इसमें सबसे पहले जो ऑड इलेक्ट्रॉन वाले D S P three hybrid orbital आपस में कंबाइन करेंगे to give you cobalt cobalt metal metal bond basically, और फिर बाकी जो बचेंगे vacant D S P three hybrid orbital वो चार चार कार्बन लिगेंड से इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेंगे और फाइनली आपको एक प्रोडक्ट देंगे डाइकोबाल्ट ऑक्टाकार्बन कॉम्प्लेक्स। और क्योंकि D S P three hybridization है तो ज्योमेट्री हो जाएगी ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। और इस केस में आप देख सकते हैं लिगेंड सारे स्टैंडर्ड कॉन्फॉर्मेशन एक्वायर्ड किए हुए हैं, क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं तो ये डायमैग्नेटिक है और इसका पॉइंट ग्रुप है डी थ्री डी। अब बात करते हैं सॉलिड फेस में। सॉलिड फेस में ग्राउंड स्टेट तो सेम रहेगी, एक्साइटेड स्टेट में क्योंकि ब्रिजिंग लिगेंड है तो थोड़ा सा अरेंजमेंट अलग होगा। एक्साइटेड स्टेट में इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा three D eight four S one four P zero. तो इस केस में बेसिकली क्योंकि ब्रिजिंग लिगेंड है तो हमने आ, इस में तीन एटॉमिक ऑर्बिटल में और इलेक्ट्रॉन रखे हैं। तो डी ऑर्बिटल जिसमें दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, एस ऑर्बिटल जिसमें एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और फोर पी जो कि वैकेंट है, ये आपस में कंबाइन करेंगे, कंबाइन करके D two S P three hybrid orbital generate करेंगे। इस D two S P three hybrid orbital, orbital में से सबसे पहला जो है वो आपका ऑड इलेक्ट्रॉन जिसमें है उस वो ऐसे ही सेम कोबाल्ट वाले के साथ कंबाइन करके मेटल मेटल बॉन्ड जनरेट कर देगा। उसके बाद जो बाद के जो दो ऑड इलेक्ट्रॉन के D two S P three hybrid orbital हैं वो आपस में कंबाइन करेंगे एक कार्बोनिल लिगेंड से जिसमें एक ऑड इलेक्ट्रॉन है, to give you mu two bridging carbonyl ligand. तो इस केस में बेसिकली क्या है कि एक कार्बोनिल लिगेंड है जो एक इलेक्ट्रॉन एक मेटल को देगा, एक इलेक्ट्रॉन दूसरे मेटल को देगा। उसके बाद जो वैकेंट तीन D two S P three hybrid orbital बचेंगे वो कार्बन लिगेंड को एक्सेप्ट करेंगे और ऐसे ओवरऑल छः हो जाएँगे। ठीक, तो इस तरीके से इसका C two V point group होगा जिसमें आपके दो ब्रिजिंग कार्बोनिल हैं और छः टर्मिनल कार्बोनिल लिगेंड हैं, क्योंकि सारे के सारे पेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं तो डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है। अब बात करते हैं ब्रिजिंग कार्बोनिल किस पे डिपेंड करता है। अगर हम बात करें ब्रिजिंग कार्बोनिल लिगेंड की, तो ब्रिजिंग लिगेंड या bridging carbonyl ligand down the group जैसे जैसे जाएँगे आप वो वैसे वैसे कम होते जाएँगे, क्योंकि मेटल मेटल का जो डिस्टेंस है वो बढ़ता जाएगा। ऐसे केस में ये स्मॉलर कार्बोनिल लिगेंड जो कि छोटा सा है अपना आप को स्टेबलाइज नहीं कर पाएगा ब्रिजिंग फॉर्म में, कि वो दो मेटल को होल्ड कर पाए जो कि सफिशिएंट डिस्टेंस पे हैं, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे हैं। तो जैसे जैसे हम डाउन द ग्रुप जाएँगे वैसे वैसे नंबर ऑफ ब्रिजिंग लिगेंड कम होते जाएँगे, टर्मिनल कार्बन लिगेंड बढ़ते जाएँगे।
जैसे कि आप यहाँ एग्जांपल देख सकते हैं बाई न्यूक्लियर का, एक आयरन का कॉम्प्लेक्स है, एक ऑस्मियम का कॉम्प्लेक्स है। आयरन के केस में मेटल मेटल बॉन्ड है 1.17 एंगस्ट्रॉम और ऑस्मियम के केस में 1.26। आयरन वाले कॉम्प्लेक्स में और ऑस्मियम वाले कॉम्प्लेक्स में दोनों केसेस में नंबर ऑफ लिगेंड सेम है, दोनों में ही दो दो मेटल हैं, लेकिन क्योंकि एटॉमिक रेडियस अलग अलग है दोनों केस में, इस वजह से ऑस्मियम के केस में सिर्फ एक ब्रिजिंग लिगेंड है, आयरन के केस में तीन है। ये सेम चीज़ हमने एक्सपीरियंस की थी ट्राई न्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स में भी, कि ट्राई न्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स जो आयरन का इसमें दो ब्रिजिंग लिगेंड है और ऑस्मियम में एक भी ब्रिजिंग लिगेंड नहीं है। चलिए बात करते हैं di iron nona carbon complex की। आयरन का एटॉमिक नंबर 26, उसके हिसाब से एटॉमिक नंबर के हिसाब से इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई three D, three D six and four S two four P zero. और ग्राउंड स्टेट के हिसाब से फिर हम एक्साइटेड स्टेट लेंगे, और एक्साइटेड स्टेट में हमारे पास क्योंकि 9 कार्बन लिगेंड है तो उसके हिसाब से हमने एक्साइटेशन की, और एक्साइटेशन करने के बाद जो हमने पाया कि बेसिकली इसमें D three S P three hybridization हो रही है, जिसमें चार D three S P three hybrid orbital में ऑड इलेक्ट्रॉन है। ठीक, तो जो सबसे पहला ऑड इलेक्ट्रॉन होगा D T, D three S P three hybrid orbital में, वो आपस में कंबाइन करेगा और आयरन आयरन बॉन्ड प्रोड्यूस कर देगा। उसके बाद जो तीन ऑड इलेक्ट्रॉन वाले हैं D three S P three hybrid orbital, वो कार्बोनिल के ऑड इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेंगे, मतलब odd electron of D three S P three hybrid orbital combined with odd electron of carbonyl ligand to give you mu two bridging carbonyl. उसके बाद जो तीन vacant D three S P three hybrid orbital बनेंगे बचेंगे, वो कार्बोनिल लिगेंड को एक्सेप्ट करेंगे। ओवरऑल ऐसे छः होंगे, और क्योंकि इस केस में hybridization D three S P three तो पॉइंट ग्रुप हो गया डी थ्री एच, क्योंकि इस केस में तीन ब्रिजिंग है और छः आपके टर्मिनल कार्बोनिल लिगेंड हैं, क्योंकि सारे पेयर्ड हैं तो इस कॉम्प्लेक्स भी आपका डायमैग्नेटिक हो गया। इसके बाद है आपकी third category polynuclear metal carbonyl complex. इस केस में सबसे पहले दिया गया है ट्राई आयरन कॉम्प्लेक्स, जिसका पॉइंट ग्रुप है सी थ्री वी। उसके बाद है रूथेनियम और ऑस्मियम का कॉम्प्लेक्स है, जिसमें तीन तीन metals हैं, जिसका पॉइंट ग्रुप है डी थ्री एच। और tetra cobalt and tetra rhodium complex है, जिसका पॉइंट ग्रुप है सी थ्री वी। और इसके बाद है टेट्रा इरिडियम कॉम्प्लेक्स, जिसका पॉइंट ग्रुप है टेट्राहेड्रल। और लास्ट में आपका है हेक्सा कोबाल्ट या हेक्सा रोडियम कॉम्प्लेक्स, जिसका पॉइंट ग्रुप है ऑक्टाहेड्रल, यानी कि ओ एच। इन सभी केसेस में नंबर ऑफ टर्मिनल या number of bridging carbon complexes अलग अलग है, जिसको डिटेल में हम अब देखते हैं। सबसे पहला आपका ट्राइरुथेनियम डोडेका carbonyl complex.
इस केस में रूथेनियम की एक्साइटेड स्टेट में आप देख सकते हैं कि four d eight five s zero and five p zero उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। अब लीगेंड के हिसाब से, नंबर ऑफ मेटल के हिसाब से हमने कुछ अरेंजमेंट ऐसा किया कि फोर डी के अंदर दो अनपेयर्ड एटॉमिक ऑर्बिटल हैं, फाइव एस जीरो और फाइव पी भी जीरो है। तो ये जब आपस में कंबाइन करेंगे तो हाइब्रिडाइजेशन देंगे D two S P three और इसके accordingly D two S P three hybrid orbital generate करेंगे। फिर जो पहले सारे मेटल के अंदर जो पहले दो ऑड इलेक्ट्रॉन वाले D two S P three hybrid orbital होंगे आपस में कंबाइन करेंगे और तीन मेटल मेटल बॉन्ड्स जनरेट करेंगे। उसके बाद जितने भी vacant D two S P three hybrid hybrid orbital हैं वो कार्बन लिगेंड को एक्सेप्ट करेंगे और कॉम्प्लेक्स देंगे R U three C O twelve. D two S P three hybridization की वजह से और उनकी अरेंजमेंट के हिसाब से इसका पॉइंट ग्रुप होगा डी थ्री एच, क्योंकि सारे के सारे पेयर्ड हैं तो डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है। उसके बाद है आपका tri iron dodeca carbonyl complex. इस केस में आपका पहले दो आयरन पहले दो iron D three S P three hybridization produce करेंगे, जिसमें आपके उसके भी दो पहले जो दो होंगे, आ, पहले जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स वाले D three S P hybrid orbital वो आपस में कंबाइन कर सकते हैं, और जो बाद के जो दो होंगे वो आपके mu two bridging carbonyl generate करेंगे। उसके बाद जो बाकी जो vacant D three S P hybrid orbital बचेंगे वो कार्बन लिगेंड को एक्सेप्ट करेंगे। जो तीसरे नंबर का आयरन है वो basically D two S P three hybrid orbital है, जिसमें आपका एक भी ब्रिजिंग कार्बोनिल इन्वॉल्व नहीं होगा। फिर इन तीनों मेटल के और इलेक्ट्रॉन उनके अपने अपने हाइब्रिड ऑर्बिटल में आपस में कंबाइन करके तीन मेटल मेटल बॉन्ड जनरेट करेंगे। इस कॉम्प्लेक्स का पॉइंट ग्रुप होगा सी थ्री वी और एक डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है। इस केस में ओवरऑल दो ब्रिजिंग कार्बोनिल लिगेंड है, बाकी दस आपके टर्मिनल कार्बोनिल लिगेंड हैं। इसके बाद है आपका टेट्रारोडियम डोडेका कार्बोनिल कॉम्प्लेक्स। इस केस में जो पहले तीन रोडियम कॉम्प्लेक्स हैं वो आपके D three S P three hybridization में जाके D three S P three hybrid orbital produce करेंगे। उन हर एक पहले तीन रोडियम मेटल के दो ऑड इलेक्ट्रॉन वाले D three S P three hybrid orbital आपके तीन ब्रिजिंग कार्बोनिल जनरेट करेंगे।
और बाकी उनके जो वैकेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल होंगे वो दो दो carbonyl ligand को एक्सेप्ट करेंगे। लास्ट में आपका जो चौथा रोडियम बचेगा वो आपका D two S P three hybridization के through D two S P three hybrid orbital produce करेगा, जो कि बेसिकली तीन carbonyl ligand को एक्सेप्ट करेगा। हर एक मेटल के तीन तीन ऑड हाइब्रिड ऑर्बिटल आपस में कंबाइन करेंगे और ओवरऑल छह मेटल मेटल बॉन्ड जनरेट करेंगे। इनकी Bonding के हिसाब से इनका पॉइंट ग्रुप जनरेट जो होगा वो होगा सी थ्री वी और ये भी एक डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है। उसके बाद है आपका tetra iridium dodeca carbon complex. इस केस में चारों इरिडियम मेटल एक ही कंडीशन में है और एक ही एनवायरनमेंट में एक ही हाइब्रिडाइजेशन में जाएंगे, जो कि है आपका D two S P three hybridization. इन ती-, इन सभी हाइब्रिड ऑर्बिटल में से तीन और इलेक्ट्रॉन वाले आपस में कंबाइन करके छह मेटल मेटल यानी कि छह इरिडियम इरिडियम बॉन्ड जनरेट करेंगे और हर एक के तीन वैकेंट हाइब्रिड ऑर्बिटल आपके carbonyl ligand को एक्सेप्ट करके ओवरऑल बारह carbonyl ligand जनरेट करेंगे। इस केस में एक भी ब्रिजिंग लिगेंड नहीं है, सारे के बारह, सारे के सारे बारह आपके टर्मिनल carbonyl ligand हैं। इसका पॉइंट ग्रुप है टी डी और इस, ये भी एक डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है। लास्ट है आपका hexarhodium hexa deca carbonyl complex. इस केस में सारे के सारे रोडियम जो होंगे आपके D two S P three hybridization में जाएंगे और जिसमें उनके पहले तीन ऑड इलेक्ट्रॉन वाले D two S P three hybrid orbital आपस में कंबाइन करेंगे और ओवरऑल बारह मेटल मेटल बॉन्ड जनरेट करेंगे। उसके बाद इनके जो छः मेटल ऑड इलेक्ट्रॉन वाले रोडियम हैं वो चार कार्बोनिल से कंबाइन करके mu three bridging carbonyl ligand bond generate करेंगे और इसके बाद आपका जो वैकेंट दो दो D two S P three hybrid orbital बचेंगे वो carbonyl ligand को एक्सेप्ट करके R S six C O six यानी कि hexarhodium hexa deca carbon complex generate करेंगे, जो कि एक ऑक्टाहेड्रल होगा अपनी हाइब्रिडाइजेशन के हिसाब से और इसका पॉइंट ग्रुप है ओ एच। ये एक डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है। ये कॉम्प्लेक्स एक mu three bridging carbonyl complex का एग्जाम्पल भी है, जिसमें carbonyl ligand यानी कि ब्रिजिंग carbonyl ligand तीन मेटल आयन से कनेक्टेड होगा। तो यहाँ पर मैं अपनी इस वीडियो को एंड करता हूँ। Thanks for watching. और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।